Hello everyone, once again welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे मकर संक्रांति स्पेशल मूंग दाल की खिचड़ी। कुछ लोग इसे उड़द दाल से बनाते हैं, कुछ लोग मूंग दाल से बनाते हैं, बट मकर संक्रांति पे इसे हर घर में बनाया जाता है। बहुत ही आसान तरीके से हम इसे बनाना बताएंगे और इसमें हम कुछ सब्जियों का इस्तेमाल भी करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मूंग दाल की खिचड़ी। इसके लिए यहाँ पर हाफ कप मैंने रेगुलर राइस लिए हैं, जो मैं सोना मसूरी राइस का इस्तेमाल करती हूँ वही राइस लिए हैं। आप चाहें तो बासमती राइस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही हाफ कप हम येलो वाली मूंग दाल लेंगे। आप चाहें तो उड़द दाल से भी इसे बना सकते हैं। और वन फोर्थ कप मसूर दाल लेंगे। आप चाहें तो सिर्फ मूंग दाल से भी इसे बना सकते हैं, मसूर दाल स्किप कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर मसूर दाल का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। हाथों से पहले अच्छी तरह मिला लेंगे और इसमें पानी डाल करके इसे दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह वॉश कर लेंगे। ये देखिए, वॉश करके मैंने पानी निकाल दिया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे थर्टी मिनट्स के लिए सोक होने देंगे। इससे खिचड़ी हमारी और भी जल्दी कुक हो जाएगी। थर्टी मिनट्स के बाद कुकर को फ्लेम पर चढ़ाएंगे और इसमें छः कप पानी बॉईल होने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप दाल और हाफ कप राइस के लिए छः कप पानी का इस्तेमाल किया है। ये परफेक्ट रेशियो है, इससे खिचड़ी की कंसिस्टेंसी जो है परफेक्ट आएगी। पानी को हम बॉईल होने देते हैं और आइए तब तक हम इसमें पड़ने वाली सब्जियों को देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कैरेट लिया है, इसको गोल सर्कल में कट किया है। थोड़े से बीन्स लिए हैं, इसको भी छोटे टुकड़ों में कट किया है। आलू लिए हैं मैंने दो छोटे साइज़ के, थोड़ा सा कॉलीफ्लावर लिया है, फूल गोभी के फ्लोरेट्स हैं और ये मैंने फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। आइए अब हम देख लेते हैं थर्टी मिनट्स के बाद हमारा जो है दाल और राइस अच्छी तरह सोख हो गया है। पानी को निकाल देंगे आप और इसे प्रेशर कुकर में ऐड करेंगे। पानी अच्छी अच्छा सा जो है गर्म होने लगा है। दाल और राइस को हम प्रेशर कुकर में ऐड कर देते हैं और इसके साथ ही हम कटी हुई वेजिटेबल्स भी ऐड करेंगे। वेजिटेबल आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और कोई भी वेजिटेबल आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह हम मिला देंगे और इसमें हम नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। इसके बाद इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और तीन छोटे चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। देसी घी ऐड करने से एक तो आपकी खिचड़ी जो है प्रेशर कुकर के लिड से बाहर नहीं आएगी और टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो आप इसे स्किप ना करें, ज़रूर ऐड करें। अच्छी तरह मिला लेंगे इसे और इसका लिड क्लोज़ करके वन विसल हम हाई फ्लेम पर करेंगे और दो विसल हम मीडियम फ्लेम पर करके गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे।
आइए तब तक इसका जो है तड़का की तैयारी करते हैं। तो एक पैन में दो बड़े चम्मच देसी घी लिया है और यहाँ पर कुकर ने रेस्ट भी ले लिया है। हम खिचड़ी को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए खिचड़ी की कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। जितना हमने पानी डाला था उस हिसाब से परफेक्ट है इसकी कंसिस्टेंसी। ये देखिए बहुत ज़्यादा इसे मिलाएंगे नहीं, नहीं तो ये खिचड़ी जो एकदम घुट जाएगी। तो इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। आइए हम तड़का आगे की तैयारी करते हैं। इसमें वन एंड हाफ टी स्पून मैं जीरा ऐड कर रही हूँ, क्यूमिन सीड्स। उसके बाद चार सूखी लाल मिर्च ली है मैंने, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और वन टीस्पून हम इसमें मस्टर्ड सीड्स ऐड करेंगे, राई। उसके बाद मैंने यहाँ पर चॉप किया हुआ गार्लिक लिया है, लहसुन चार से पाँच कलियों को बारीक चॉप करके ले लें, हल्का सा इसे सौटे कर लेंगे। एंड then दो हरी मिर्चें चॉप की हुई और एक छोटा टुकड़ा अदरक का है चॉप किया हुआ, इसको भी ऐड कर देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे। इसके बाद इसमें हम वन बारीक चॉप किया हुआ अनियन ऐड करेंगे और इसे हल्का सा पिंक होने तक हम फ्राई कर लेंगे। देखिए अनियन का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें टमाटो ऐड करेंगे वन चॉप किया हुआ और इसको भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे सब्ज़ी के हिसाब से। One teaspoon red chilli powder add करेंगे, one teaspoon coriander powder, one teaspoon cumin powder, one teaspoon garam masala add करेंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके ऐड करेंगे। इससे फ्लेवर और टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। मसालों को अच्छी तरह से हम भून लेंगे। मसाले हमारे जले नहीं, इसके लिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ इसमें। इससे मसाले अच्छी तरह से जो है कुक हो जाएंगे। अब हम लिड से कवर करके मसालों को दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे, जब तक कि ये ऑयल जो है सेपरेट नहीं करते हैं। दो मिनट बाद हम लिड ओपन करेंगे और देखेंगे मसालों ने अच्छी तरह से जो है जो देसी घी है वो साइड से सेपरेट कर दिया है और टमाटो भी अच्छी तरह सॉफ्ट दिखाई देने लगे हैं। हमें बहुत ज़्यादा मशी नहीं करना है टमाटो को। तो बस इस स्टेज तक जो है मसाले परफेक्ट हैं। अब हम इसमें अपनी कुक की हुई खिचड़ी को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने खिचड़ी को ऐड कर दिया। अब इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से।
कंसिस्टेंसी इसकी आप एडजस्ट कर सकते हैं। अभी देखिए बहुत गाढ़ी लग रही है, तो यहाँ पर मैं हाफ कप पानी ले रही हूँ। पानी आप थोड़ा सा गर्म करके ही ऐड करें, ठंडा पानी का इस्तेमाल ना करें। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा गर्म करके पानी ले रही हूँ हाफ कप, और उसे ऐड करेंगे हम। हाफ कप में थोड़ा सा पानी मैंने बचा लिया है और इसको चेक कर लेते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। ये देखिए मिलाने के बाद ये परफेक्ट दिख रही है। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल भी ना करें, because कुछ लोगों को थोड़ी सी पतली पसंद होती है खिचड़ी, कुछ लोगों को थोड़ी सी थिक पसंद होती है। तो ये कंसिस्टेंसी जो है परफेक्ट है। ये देखिए, तो हाफ कप में थोड़ा सा पानी मैंने बचा लिया है, पूरा पानी नहीं ऐड हुआ है इसमें। और इसे बस दो मिनट के लिए ही कुक करेंगे। ये देखिए पानी बचा है थोड़ा, because खिचड़ी हमारी पकी हुई है। इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करेंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे अगर आप पसंद करते हैं तो। इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा खिचड़ी का और कलर भी बहुत बढ़िया हो जाएगा। ये देखिए, बस गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे एक बोल में। तो बहुत बढ़िया हेल्दी और टेम्पटिंग सी खिचड़ी जो है बन करके तैयार है। आप इस मकर संक्रांति से ज़रूर ट्राई करें, because Makar Sankranti पर तो हर घर में इस खिचड़ी को बनाया ही जाता है। अगर आप मूंग दाल से नहीं बनाना चाहें तो उड़द दाल से भी इसी वे में बना सकते हैं आप, कुछ सब्जियों का इस्तेमाल करके। थोड़ी सी जो है एक लाल सूखी मिर्च भुनी, उसके साथ इसे हम सर्व करेंगे। और खिचड़ी है तो इसके साथ कुछ जो है अचार, चटनी, दही, रायता, पापड़ भी आप सर्व करें। थोड़ा सा हम देसी घी ऊपर से इसमें स्प्रिंकल करेंगे ताकि इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye, take care.